हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target CivilServices में। आज है 21 अक्टूबर और आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं 21 अक्टूबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्टर बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। आपसे क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि साहित्य में जो नोबेल पुरस्कार है 2022, इससे सम्मानित किया है एनी एर्नॉक्स को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 2। याद रखना एनी एर्नॉक्स को दोस्तों साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था स्वीडिश अकादमी द्वारा साहित्य में वर्ष 2022 के नोबेल पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई थी, जिसमें फ्रांसीसी लेखिका एनी एर्नॉक्स को यह पुरस्कार दिया जा रहा है। एनी एर्नॉक्स दोस्तों 82 वर्ष की लेखिका है और यह अब तक नोबेल जीतने वाली 16वीं फ्रांसीसी लेखक भी है। एनी एर्नॉक्स ने दोस्तों करीब 40 पुस्तकें लिखी है। तो याद रखना आपको कि साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? एनी एर्नॉक्स को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 2। और अब दोस्तों हम शुरुआत करते हैं जो लास्ट क्लास में क्वेश्चन के हैं उनके रिवीजन की। रिवीजन का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने बुकर पुरस्कार 2022 को जीता है? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि श्रीलंकाई सेहान करुणा तिलका ने पुरस्कार 2022 को जीत लिया है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? दोस्तों ये जो महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 है इसका खिताब जीता है भारत ने। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और यहाँ पे उपविजेता टीम कौन सी रही है? तो यह श्रीलंका रही है, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया गया है? दोस्तों प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। अगला क्वेश्चन है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? दोस्तों ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है इसमें 2022 की अगर बात करें तो भारत की रैंक 107 रही है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 2। कुल 121 देशों में दोस्तों भारत की जो रैंक है वह कितनी रही है? तो यह 107 रही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? दोस्तों मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने वाला जो भारत का पहला राज्य है वह बन गया हमारा मध्य प्रदेश। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के जो नए मुख्य न्यायाधीश है वह बने दोस्तों A M Magre. Correct answer है यहाँ पे ऑप्शन 2। अगला क्वेश्चन कि पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जा रहा है? इसका आयोजन किया गया है दोस्तों जयपुर राजस्थान में। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड।
और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। लेक्चर को अभी तक लाइक नहीं किया है, फटाफट लाइक कर दे और शेयर भी करे। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों, इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। क्वेश्चन की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं मल्लिका अर्जुन खड़गे। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है मल्लिका अर्जुन खड़गे जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं और इन्होंने सोनिया गांधी का स्थान लिया है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मल्लिका अर्जुन खड़गे को नौ हज़ार तीन सौ पचासी मतों में से कुल सात हज़ार आठ सौ संतानवे मत प्राप्त हुए हैं। इसी के साथ दोस्तों 19 अक्टूबर 2022 को नए कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो मल्लिका अर्जुन खड़गे को। और इन्होंने पूर्व केंद्रीय मंत्री शशि थरूर को हराया है। याद रखना दोस्तों कि मल्लिका अर्जुन खड़गे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नए अध्यक्ष बन गए हैं। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, जिसकी स्थापना अठारह सौ पचासी को की गई थी। इसके संस्थापक की अगर बात करें तो यह ए ओ ह्यूम है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन है यह मुंबई में आयोजित किया गया था, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। और पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, यह भी क्वेश्चन बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो यह दोस्तों डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी, यह भी आपको पता होना चाहिए। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जो आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन मल्लिका अर्जुन खड़गे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको पीडीएफ संबंधित कुछ जानकारी उपलब्ध करवा देता हूँ। जैसे कि आप world and national current affairs की पीडीएफ परचेज करना चाहते हो जनवरी 2021 से सितंबर 2022 तक, इसके लिए दोस्तों आपको ओनली सिक्सटी नाइन रुपीज़ पे करना होगा। वहीं जनवरी 2022 से सितंबर 2022 तक पीडीएफ परचेज करना चाहते हो तो ओनली फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम करना होगा। यदि दोस्तों आप मंथली वाइज Current Affairs की पीडीएफ परचेज करना चाहते हो तो आपको only monthly wise eleven rupees pay करना होगा। साथ ही दोस्तों पीडीएफ कैसे परचेज करना है यह मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो आप पेमेंट करोगे इसके लिए दोस्तों हमारा जो नंबर है वह seven five double six eight three six nine double zero है। इस पर दोस्तों आप फ़ोन पे, गूगल पे या साथ ही पेटीएम भी कर सकते हो। और इसके लिए जो स्टेप है दोस्तों वह क्या है, तो व्हाट्सएप नंबर जो हमारा है seven five double six eight three six nine double zero पर यदि पीडीएफ से संबंधित आपको कोई भी डाउट हो तो यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। यदि दोस्तों आप पेमेंट कर देते हो तो आपको ये जो पेमेंट है इसका स्क्रीनशॉट हमारे व्हाट्सएप नंबर, व्हाट्सएप नंबर भी यही है और जिस पे आपको पेमेंट करना है वह नंबर भी यही है, इसी पे आपको दोस्तों स्क्रीनशॉट शेयर करना होगा। तुरंत बाद हमारी जो व्हाट्सएप टीम है वह आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा देगी। साथ ही यदि दोस्तों आप पीडीएफ का फॉर्मेट देखना चाहते हो तो आपको मैं एक पीडीएफ किसी भी मंथ की उपलब्ध करवा दूंगा, तो इसके लिए भी आप यहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हो। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्ल्ड ग्रीन सिटी पुरस्कार 2022 किस भारतीय शहर को सम्मानित किया है? तो ये जो वर्ल्ड ग्रीन सिटी पुरस्कार 2022 है इसे सम्मानित किया है दोस्तों भारतीय शहर हैदराबाद को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। तो हैदराबाद को यह पुरस्कार दक्षिण कोरिया के जेजू में international association of horticulture producers मिला है। दोस्तों याद रखना कि हैदराबाद को यह जो पुरस्कार है वह किसने दिया है? दक्षिण कोरिया की एक जेजू में इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ हॉर्टिकल्चर है, इसी ने दोस्तों इसे सम्मान से सम्मानित किया है। मैं बता दूं दोस्तों कि हैदराबाद को तेलंगाना राज्य के लिए ग्रीन गार्लैंड के लिए समग्र श्रेणी वर्ल्ड ग्रीन सिटी 2022 में विजेता के रूप में चुना गया है। तो याद रखना दोस्तों कि वर्ल्ड ग्रीन सिटी पुरस्कार 2022 में किस भारतीय शहर को सम्मानित किया गया है? तो हैदराबाद को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। साथ ही यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन में है इंदौर। तो इंदौर को दोस्तों लगातार छठी बार स्वच्छता में सर्वश्रेष्ठ स्थान मिला है। याद रखना लगातार छठवीं बार इंदौर शहर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और वहीं दूसरा स्थान दोस्तों किसे मिला है? तो सूरत को मिला है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन कि डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का निधन हो गया है, जिनका संबंध है दोस्तों निम्न में से किससे था? तो दोस्तों डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का जो संबंध है यह दोस्तों एक चिकित्सक थे। करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन उपचार का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का निधन हो गया है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का जो जन्म है वह पश्चिम बंगाल में हुआ था। तो याद रखना दोस्तों यहाँ पे आपको कि डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का जो संबंध है वह वह किस क्षेत्र से था? तो चिकित्सक थे दोस्तों यहाँ। याद रखना करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और आपकी अगला क्वेश्चन दोस्तों कि अपूर्व श्रीवास्तव किस देश की राजदूत नियुक्त की गई है? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अपूर्व श्रीवास्तव को स्लोवाकिया की नई राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। तो आईएफएस अपूर्व श्रीवास्तव को स्लोवाक गणराज्य में दोस्तों भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। मैं आपको बता दूं कि अपूर्व श्रीवास्तव वर्तमान में टोरंटो में दोस्तों भारत के वाणिज्य दूतावास में महावाणिज्य दूत के रूप में कार्य कर रही थी। तो यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं स्लोवाकिया की, तो जिसकी राजधानी क्या है? तो यह ब्रातिस्लावा है। यहीं पे हम बात करें स्लोवाकिया की मुद्रा की तो यह यूरो है और यहाँ के राष्ट्रपति दोस्तों जुजाना केपुटोवा है और प्रधानमंत्री एडुआर्ड हेंगर है। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है स्लोवाकिया से जो आपको याद रखना है। तो तो अपूर्व श्रीवास्तव जी को दोस्तों स्लोवाकिया देश में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
और अब दोस्तों हम बात कर रहे हैं आज के क्वेश्चन ऑफ the day की, जिसका जो आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपके लिए क्वेश्चन है कि भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नामित किया गया है। इसका सही जवाब दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए कि भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नामित किया गया है, यह आपको बताना है। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर, आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो, लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.